नमस्कार, वंदे मातरम। मैं बलदेव राजपूत, दुर्ग छत्तीसगढ़ से। आज हम लोग बात करने वाले हैं Scheme Of Examination, मतलब एग्ज़ाम में पास का Concept क्या होता है, Grace का Concept क्या होता है, supply और super supply क्या है और Fail कैसे होते हैं। Fail होने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ता, बस आप कुछ नहीं कीजिए, आप अपने आप Fail हो जाएंगे। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Durg University या हेमचंद यादव विश्वविद्यालय दुर्ग के बारे में। आपको पता होगा हेमचंद विश्वविद्यालय जो है, हेमचंद यादव विश्वविद्यालय जो है वो पंडित रविशंकर शुक्ल यूनिवर्सिटी से अलग हुआ है। ये हुआ है सन 2015 में अलग हुआ है। तो लगभग लगभग जो हेमचंद यादव विश्वविद्यालय का जो Concept है वही सेम पंडित रविशंकर विश्वविद्यालय जो रायपुर में स्थित है, दोनों का Concept लगभग एक होना चाहिए। बट मैं अभी इतना कॉन्फिडेंस के साथ इसलिए इसको नहीं बोल सकता क्योंकि मैंने अभी उसका सिलेबस देखा नहीं है। आज मैं जो भी बात करूंगा वो Durg University के बारे में या हेमचंद यादव यूनिवर्सिटी के बारे में बात करूंगा जो कि दुर्ग में स्थित है। अगर आप देखें तो हेमचंद यूनिवर्सिटी, हेमचंद यादव यूनिवर्सिटी में के अंतर्गत जो एफिलेटेड कॉलेज है वो 147 है, 147, जिसमें गवर्नमेंट कॉलेजेस की संख्या 68 है, प्राइवेट कॉलेज की संख्या 79 है और जिसमें टोटल टू मतलब दो लाख के आसपास, 200 के मतलब लगभग 2 लाख के आसपास स्टूडेंट एनरोल्ड हैं। ये जो स्टूडेंट हैं वो अलग-अलग सब्जेक्ट से आते हैं, जैसे कि ये स्टूडेंट B.Sc. के हो सकते हैं। B.Sc. में जो सबसे ज़्यादा जो ब्रांचेस चलती हैं या जो सबसे ज़्यादा ब्रांच लिया जाता है वो है PCM, CS, IT, electronics और और बाकी सब्जेक्ट्स जो रहते हैं वो। दूसरे नंबर पे आता है B.Com. B.Com के अंतर्गत आपको पता होगा ACOM, information and technology and marketing, taxes और ये सब सब्जेक्ट आते हैं। B.A. के अंतर्गत Hindi, sorry history, economics, Indian polity, sociology, ये सब सब्जेक्ट आते हैं। B.Sc. Home Science भी इसके अंतर्गत आता है, B.Ed, BPed और LLB, ये सारे कोर्सेज का एक कंबाइंड मैं आपको Concept बताऊंगा। इस कंबाइंड Concept के जरिए चाहे वो B.Sc. हो, B.Com हो, B.A. हो, B.Sc. Home Science हो, B.Ed हो, BPed हो, LLB हो, इन सारे का आप अगर Durg University के अंतर्गत आते हैं तो उस कंडीशन पे आप पासिंग मार्क्स निकाल सकते हैं। आप ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि supply आएगा तो क्या कंडीशन होगी, super supply कैसे आएगा या Grace कैसे मिलता है। आज इस सारे Concept को मैं आपको बताऊंगा। ये जितना भी मैं आपको डेटा बता रहा हूं ये मैंने Durg University की वेबसाइट से ही डाउनलोड किया है। जब मैं इस वीडियो को एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो आपको स्क्रीन पे अलग-अलग जो CLASSES हैं उनके बारे में जो स्क्रीनशॉट जो मैंने लिए हुए हैं वो आपको धीरे-धीरे करके दिखाई देंगे, जिससे आपको इस वीडियो को समझने में आसानी होगी।
आपसे उम्मीद ये है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि उनको पता चल सके कि स्कीम ऑफ पासिंग या Fail या Grace ये कैसे मिलता है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको इस बारे में इंफॉर्मेशन नहीं होती, जिस वजह से वो जो है वो एग्जाम में अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाते या लेक ऑफ इंफॉर्मेशन की वजह से Fail हो जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं जो भी आपको एग्जाम्पल दूंगा वो B.Sc, B.Com और B.A के रिस्पेक्ट में दूंगा। बाकी जो सब्जेक्ट्स हैं उसमें भी सेम Concept ही अप्लाई होगा। सबसे पहले देखते हैं हमारा और आपका फेवरेट पास, कि लोग पास कैसे होंगे Durg University में 2022-23 सेशन में। चाहे आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो, सेकेंड ईयर के हो या Final Year के हो, आपको पास होने के लिए Durg University ये कहता है कि आपको 33% जो है वो रिक्वायर्ड है। मतलब टोटल नंबर का 33%, मतलब आपने इंटरनल एग्जाम दिया होगा और जो फाइनल एग्जाम जो अभी आप दे रहे हैं, इन दोनों को मिला के एग्रीगेट आपको पास होने के लिए 33 मार्क्स की रिक्वायरमेंट होती है और प्रैक्टिकल में 17 मार्क्स की रिक्वायर्ड होती है। अगर 50 नंबर का प्रैक्टिकल है तो आपको 17 नंबर की जरूरत होगी और अगर 100 नंबर का प्रैक्टिकल होगा तो 33 नंबर की जरूरत होगी। मतलब जो टोटल नंबर है उसका 33% हमको प्रैक्टिकल में पास होने के लिए भी कंपलसरी होता है। अब देखिएगा इंटरनल मार्क्स के ऊपर में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 10% लिखा हुआ है, मतलब आपने जो इंटरनल एग्जाम दिया है उसका 10% ऐड होता है और फाइनल एग्जाम का 90%। एग्जाम्पल के तौर पे अगर कोई स्टूडेंट Physics का पेपर दे रहा है, ठीक है, या जियोलॉजी का, जियोग्राफी का पेपर दे रहा है या टैक्स का पेपर दे रहा है। अब इसमें मान के चलिए इसके दो पेपर हैं, paper number one, paper number two. Paper number one भी 50 नंबर का है, पेपर नंबर 2 भी 50 नंबर का है। तो पास होने के लिए अपने को क्या चाहिए रहेगा, इन दोनों पेपरों को मिला के पास होने के लिए 33% चाहिए रहेगा। मतलब आपको 100 में पास होने के लिए 33 नंबर रिक्वायर्ड होगा। अब ये 33 नंबर भी दो भाग में बढ़ता है। कैसे कि मान के चलिए इंटरनल एग्जाम आपने एक एग्जाम दिया जिसमें आपका 100 में से 50 नंबर आया। अब अगर 100 में 50 नंबर आता है तो इसका अगर मैं 90% निकालूं तो अगर 90% निकालूं तो 50, 100 में आपका 50 नंबर मिला, इसको 90% में कन्वर्ट करेंगे तो ये आपका आएगा 45 मार्क्स, ठीक है। और इंटरनल एग्जाम में मान के चलिए ये भी आपका 100 नंबर का पेपर हुआ, उसमें आपको 40 नंबर मिला, तो 40 नंबर का 10% निकालूंगा तो 40% का 10% निकालना बहुत आसान है, 40 इंटू टेन और उसको अपॉन 100 कर दीजिए, निकल जाएगा, तो ये आ जाता है 4 नंबर। तो जो आपका एग्रीगेट जो नंबर बनेगा वो 45 प्लस 4 और ये हो जाएगा आपका नंबर 49। और आपका जो पासिंग परसेंटेज है वो है 33%, तो 100 में आपको 33 चाहिए। अगर आप 49 ला लेते हैं मतलब आपका 49% है 100 में, तो आप पास हो जाते हैं। सेम आपका किसी भी सब्जेक्ट में हो, चाहे वो इकोनॉमिक्स हो, चाहे मान के चलिए अगर केमिस्ट्री का भी पेपर है, 100 नंबर का अगर पेपर है तो आपको पास होने के लिए 33 चाहिए। अगर मैथ्स के 3 पेपर अगर 150 नंबर के होते हैं, 150 के हो रहे हैं, तो आपको पास होने के लिए 50 मार्क्स चाहिए। मतलब जो पेपर आपका 150 मार्क्स का होगा, फर्स्ट और सेकंड पेपर मिला के, उसको पास करने के लिए आपको 50 मार्क्स रिक्वायर्ड रहेगा। जो 100 नंबर का है उसमें आपको इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों मिला के आपको 33 मार्क्स चाहिए। मतलब अगर आपका 100 नंबर का पेपर है तो आपको इंटरनल और एक्सटर्नल मिला के आपको 33 मार्क्स रिक्वायर्ड है। अगर 150 का पेपर है आपका टोटल तो आपको पास होने के लिए 50 मार्क्स रिक्वायर्ड रहेंगे। हिंदी और इंग्लिश में आपको इंडिविजुअल पास होना होता है। हिंदी में पास होने के लिए मिनिमम 26 और इंग्लिश में 26 होता है, जबकि एनवायरमेंट स्टडी पर्यावरण में अगर मैं बात करूं तो 75 प्लस 25 का पेपर होता है, 25 का फील्ड वर्क होता है और 75 मार्क्स का आपका एनुअल पेपर होता है। ये आजकल ये जो पेपर है उसको अभी सुनने में ये आ रहा है कि इसको ऑब्जेक्टिव बेस कर दिया गया है, तो आपको ये दोनों पेपर मिला के पास होने के लिए 33 मार्क्स चाहिए होंगे। मैं एक चीज़ रिपीट कर देता हूं कि आपको एनवायरमेंट स्टडीज़ में फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर या फाइनल ईयर तीनों में से कोई एक साल पास करना होता है। अगर आप फर्स्ट ईयर में पास कर लेते हैं एनवायरमेंट स्टडीज़ को तो आपको सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर में पास करने की आवश्यकता नहीं होती। सिमिलरली, सॉरी माफ कीजिएगा, ये हिंदी में पास होने के लिए आपको 26 मार्क्स चाहिए सेपरेटली और इंग्लिश में पास होने के लिए चाहिए 26 सेपरेटली। जबकि बाकी कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे वो आपका केमिस्ट्री का हो, चाहे वो मैथ्स का हो, चाहे वो सीएस का हो, IT का हो, अकाउंट का हो, किसी भी सब्जेक्ट का हो, आपको सिर्फ करना क्या है, आपके दोनों पेपर को आप लीजिए, दोनों पेपर को लेने के बाद वो जो टोटल मार्क्स है उसका 33% आपको लाना रहेगा इंटरनल और एक्सटर्नल को मिला के। इस कंडीशन पे आप पास हो जाएंगे। अब आते हैं दूसरे टॉपिक की तरफ, जो है आपका Grace सिस्टम। Grace कैसे मिलता है? आप अगर देख रहे होंगे स्क्रीन पे तो आपको अलग-अलग दिखाई देंगे कि कुलपति जो है कौन से कंडीशंस पे Grace जो है वो आपको देता है। तो यहां पर स्टार्ट करते हैं कि जो रूल्स क्या कहते हैं। रूल्स ये कहता है कि मैक्सिमम 3 मार्क्स तक आपको Grace दिया जा सकता है, लेकिन ये 3 मार्क्स 2 सब्जेक्ट से ज्यादा पेपरों में नहीं होना चाहिए। मतलब आपको मैक्सिमम 2 पेपर में Grace दिया जा सकता है, लेकिन जो Grace का जो मार्क्स है वो 3 मार्क्स से ज्यादा नहीं होना चाहिए। इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। मान के चलिए कोई एक बच्चा है, वो सारे सब्जेक्ट में पास है, सिर्फ एक सब्जेक्ट में Fail है। तो अगर वो एक सब्जेक्ट में Fail है और बाकी सारे सब्जेक्ट में पास है, तो अगर मैं अगर मान को चलिए उसको 3 नंबर कम है, जैसे कि फिजिक्स का पेपर मैं एक अज्यूम कर लेता हूं, फिजिक्स का पेपर 100 नंबर का होता है। अब इसमें मेरे को जो पासिंग मार्क्स है वो मुझे चाहिए होगा 33। अब 33 मार्क्स चाहिए। अब अगर मान के चलिए मेरा अगर 30 मार्क्स आ जाता है तो मुझे एक नंबर Grace, मुझे 3 नंबर Grace देके पास कर दिया जाएगा, क्योंकि मैं सारे सब्जेक्ट में पास हूं। अगर मेरा 31 आता है तो मुझे 2 नंबर Grace देके पास कर दिया जाएगा, क्योंकि मैं सारे सब्जेक्ट में पास हूं। और अगर मेरा 32 आता है तो मुझे 1 नंबर Grace देके पास कर दिया जाएगा। ये तब होगा जब मैं सिर्फ और सिर्फ एक सब्जेक्ट में Fail हूं। अब अगर मैं 2 सब्जेक्ट में Fail हूं तो 2 स्थितियां आएंगी।
इसी पेपर को लेते हैं, फिजिक्स का ही पेपर लेते हैं हम, 100 नंबर सेम सीन है। अब देखिएगा अगर दो सब्जेक्ट में, अगर मैं दो अलग अलग सब्जेक्ट ले लेता हूं, एक ले लेता हूं फिजिक्स और एक ले लेता हूं मैथ्स। फिजिक्स में मेरे को 33 नंबर चाहिए 100 में और मैथ्स में मुझे 50 नंबर चाहिए किसमें, 150 में। अब अगर मेरे को पास होना है तो अगर मान के चलिए फिजिक्स में मेरा 32 मार्क्स है और मैथ्स में मेरा जो है वो है आपका 49 मार्क्स है, तो मुझे यहां पर भी एक नंबर Grace मिलेगा और यहां पर भी एक नंबर Grace मिलेगा और मैं पास हो जाऊंगा। अब अगर मान के चलिए फिजिक्स में मेरा 32 नंबर है और मैथ्स में मेरा यही 49 नंबर है, तो भी मुझे यहां पर एक नंबर, सॉरी यहां पर अगर ये मेरा 31 ले लेते हैं, 31 ले लेते हैं और इसमें अगर दो नंबर Grace और इसमें एक नंबर देके भी वो पास कर सकता है। लेकिन अगर मेरा फिजिक्स और मैथ्स में मान के चलिए दो दो नंबर कम है तो वो मुझे सीधा सीधा Fail डिक्लेयर कर देगा, क्योंकि दो सब्जेक्ट में मैक्सिमम सिर्फ और सिर्फ तीन नंबर जो है वो आपको Grace देने का प्रावधान है, तीन नंबर से ज्यादा आपको Grace नहीं दिया जाता। तो यहां पर ध्यान ये देना है कि अगर कोई बच्चा दो सब्जेक्ट में Fail हो रहा है तो वो दो सब्जेक्ट में उसके जो मार्क्स हैं वो बिलो थ्री है, मतलब तीन से कम है, तो उसको दोनों सब्जेक्ट में Grace मिलेगा। और अगर दो सब्जेक्ट मिला के चार, तीन से ज्यादा, मतलब चार पाँच छः ऐसा कुछ भी रहता है तो उसको सीधा सीधा Fail डिक्लेयर कर दिया जाएगा। नॉर्मली जो देखा गया है वो एक सब्जेक्ट में अगर किसी का एक नंबर, दो नंबर या तीन नंबर कम होता है तो बड़ी आसानी से उसको Grace नंबर मिल जाता है, जबकि जब दो सब्जेक्ट वाला जो सीन आता है उसमें बहुत कम ऐसा होता है कि बच्चे दो सब्जेक्ट मिला के तीन नंबर से कम हो, वो नॉर्मली फोर फाइव सिक्स ऐसा होता है। तो हमेशा जो आपने देखा होगा वो ये देखा होगा कि जिन बच्चों का एक सब्जेक्ट, बाकी सारे सब्जेक्ट में पास हैं, सिर्फ एक सब्जेक्ट में एक से तीन नंबर के बीच में Fail हैं या एक से तीन नंबर उनका कम है, उन्हीं को ही क्या दिया जाता है, Grace मार्क्स दिया जाता है। और उनके रिजल्ट में जिस सब्जेक्ट में Grace मिला रहता है उसमें कैपिटल जी लिख दिया जाता है। ये जो नंबर है जो Grace दिया जाएगा वो परसेंटेज में ऐड नहीं होता। Grace का मतलब होता है कि आपको कुलपति ने कृपोत्तीर्ण किया है, मतलब अपनी कृपा से उत्तीर्ण किया है। और ये जी जो, जो एक अल्फाबेट लगता है वो कभी भी आपके मार्कशीट में जो जिस भी ईयर में आप आएंगे वहां पे आपको ये पता रहेगा कि आपको Grace दिया गया है, लेकिन वो परसेंटेज में ऐड नहीं होता है। अब आते हैं थर्ड टॉपिक की तरफ जो है आपका सप्लीमेंट्री। सप्लीमेंट्री सिर्फ और सिर्फ एक सब्जेक्ट में मिलता है। अब एक सब्जेक्ट का मतलब ये है, अगर मैं फिजिक्स में मुझे पास होने के लिए 33 मार्क्स रिक्वायर्ड है 100 में, और अगर मेरा इसमें इतना नहीं आ पाता है तो मेरा ऐसा नहीं है कि मेरे को सेपरेटली पास होना है। मेरे को जब सप्लीमेंट्री का मैं पेपर दूंगा तो पेपर फर्स्ट भी देना पड़ेगा और पेपर सेकंड भी देना पड़ेगा। वैसे ही अगर अकाउंट का पेपर है 75 75 नंबर का, मुझे पास होने के लिए 50 मार्क्स चाहिए, अगर मैं वो अचीव नहीं कर पाता हूं और मेरा तीन नंबर से ज़्यादा है, क्योंकि तीन नंबर से कम रहेगा तो मुझे Grace मिल जाएगा, अगर तीन नंबर से ज़्यादा है तो मुझे सप्ली डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और सप्लीमेंट्री जो है इसमें जब भी आप रिजल्ट में देखेंगे तो एक स्टार लगा हुआ दिखता है, जिससे ये पता चलता है कि ये जो रिजल्ट है वो सप्लीमेंट्री वाला है। दूसरी चीज, अगर मैं सप्लीमेंट्री में फेल हो जाता हूं तो मुझे एक और मौका दिया जाएगा जिसे हम लोग बोलते हैं सुपर सप्ली। जैसे कि अभी आप मार्च अप्रैल सेशन में पेपर दे रहे हैं, अगर कोई बच्चा सारे सब्जेक्ट में पास हो जाता है, सिर्फ एक सब्जेक्ट में उसका तीन नंबर से ज़्यादा कम है, मतलब चार से तीन नंबर से ऊपर चार पाँच छः ऐसे अगर के ज़्यादा कम है, तो उस कंडीशन पे उसको सप्लीमेंट्री डिक्लेयर किया जाएगा। लगभग जुलाई में रिजल्ट आ जाता है। जुलाई में रिजल्ट आने के बाद आप जो है रीवेल, रीवेल वगैरह में आप अटेम्प्ट करेंगे। रीवेल के बारे में मैं आगे जाके आपको बताऊंगा। रीवेल या रिकाउंटिंग में आप फॉर्म भरते हैं, अगर उसमें भी आपका नहीं होता है तो लगभग अगस्त के टाइम पर आपका फॉर्म भरा जाता है सप्लीमेंट्री का, जिसका एग्जाम होता है सितंबर या अक्टूबर में। सितंबर और अक्टूबर में जब आप एग्जाम देते हैं तो लगभग जो रिजल्ट है वो दीपावली के आसपास अक्टूबर लास्ट या नवंबर शुरू के टाइम पे आ जाता है। अगर आप सप्लीमेंट्री में पास हो जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप सप्लीमेंट्री को क्लियर नहीं कर पाते हैं तो आपको सुपर सप्ली डिक्लेयर किया जाता है। और इस सुपर सप्ली का जो एग्ज़ाम है वो जब नेक्स्ट ईयर जो नए सेशन में जो बच्चे हैं उनके साथ ही आप देंगे। फॉर एग्जाम्पल, कोई जो बच्चा है वो बाईस तेईस सेशन में पढ़ रहा है, बाईस तेईस सेशन में अगर वो सप्ली आ जाता है तो उसका जो अगला एग्जाम है वो अक्टूबर, सितंबर अक्टूबर सेशन में होगा। उसमें भी जब वो फेल हो जाएगा तो उसका जो एग्जाम है वो तेईस चौबीस वाले जो सेशन वाले जो बच्चे हैं उनके साथ उनका एग्जाम लिया जाएगा, वो होगा फिर से मार्च अप्रैल में। लेकिन यहाँ पर एडवांटेज एक चीज़ का रहता है कि अगर कोई एक सब्जेक्ट में सप्ली आया है तो सुपर सप्ली भी सिर्फ एक सब्जेक्ट में ही देगा, बाकी सब्जेक्ट में उसको क्लियर ही माना जाता है। लेकिन अगर सुपर सप्ली में भी अगर वो पास नहीं होता तो उसे कंप्लीटली फेल डिक्लेयर कर दिया जाता है। अब आते हैं अगले पोर्शन की तरफ या अगले जो इसके टॉपिक है उसकी तरफ, वो है फेल। ये कोई नहीं होना चाहता, लेकिन होते कैसे हैं कि भाई अगर आप दो सब्जेक्ट या दो से अधिक सब्जेक्ट में आप 33 पासिंग पर जो नंबर है, कोई भी जैसे सब्जेक्ट है उसमें 33% आप स्कोर नहीं कर पाते तो आपको फेल डिक्लेयर कर दिया जाता है दो या दो से अधिक सब्जेक्ट में। कंडीशन क्या है कि आपका तीन नंबर जो है वो तो Grace मार्क्स था, तो फेल दो या दो से अधिक सब्जेक्ट में अगर आप तीन से ज़्यादा नंबरों से फेल होते हैं तो आपको फेल डिक्लेयर कर दिया जाएगा। कई लोगों के मन में एक डाउट रहता है कि मान के चलिए फिजिक्स में मेरा पासिंग नंबर में एक नंबर कम है, केमिस्ट्री में एक नंबर कम है, मैथ्स में एक नंबर कम है, तो क्या मुझे Grace मार्क्स मिलेगा? तो बिल्कुल नहीं मिलेगा, क्योंकि यहां पर देखिएगा, यहां पर क्लियरली मेंशन है कि सिर्फ दो सब्जेक्ट में अगर आपका तीन मार्क्स से कम रहता है तो ही आपको जो Grace का एडवांटेज है वो मिलेगा। बाकी अगर आप दो से, अगर किसी में भी मान के चलिए अगर एक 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 नंबर भी कम है तो टोटल तीन नंबर ही होता है, तो उसको भी Grace नहीं दिया जाएगा। अब जब कोई व्यक्ति Fail हो जाता है तो उस कंडीशन पे उसके पास दो ऑप्शन है, या तो वो रीचेकिंग में डाले या रीवेल। जब आप रीवेल या रीचेकिंग का फॉर्म डालोगे तो रीचेकिंग का मतलब होता है आपका फॉर्म दोबारा से चेक होगा, रिकाउंटिंग का मतलब होता है आपका जो फॉर्म है, सॉरी आपका जो एग्जाम का जो आंसर शीट है, रीचेकिंग का मतलब होता है उसे फिर से चेक किया जाएगा, और रिकाउंटिंग का मतलब होता है आंसर शीट में जितने भी नंबर है उनको कैलकुलेट किया जाएगा और कैलकुलेट करने के बाद आपको आंसर बताया जाएगा। रीचेकिंग और रिकाउंटिंग में समय इतना ज़्यादा लग जाता है Durg University में कि लगभग सप्लीमेंट्री का पेपर पास आ जाता है। फिर भी अगर किसी को ये लगता है कि उसका किसी सब्जेक्ट में नंबर कम है तो आप दो पेपर में, जैसे फिजिक्स का एक पेपर मैथ्स का एक पेपर हो गया, या केमिस्ट्री का एक पेपर मैथ्स का एक पेपर हो गया, या हिस्ट्री का एक पेपर हो गया, इकोनॉमिक्स का एक पेपर हो गया, इस तरीके से रीचेकिंग या रिकाउंटिंग पे कुछ नियत शुल्क जमा करके आप अपना रीचेकिंग या रिकाउंटिंग करा सकते हैं। तो याद रखिएगा, रीचेकिंग और रिकाउंटिंग तभी कराएं जब आप 100% श्योर हो, क्योंकि इसमें नंबर बढ़ते भी हैं और कम भी होते हैं। बहुत समय पहले एक रूल था कि या तो नंबर बढ़ेंगे या तो कांस्टेंट रहेंगे, लेकिन बाद में इसको चेंज कर दिया गया, अब नंबर बढ़ भी सकते हैं और कम भी हो सकते हैं। तो रीचेकिंग या रिकाउंटिंग में आप तभी डालें जब आप 100% श्योर हो कि आपको जो आपने सोचा था उससे कम नंबर मिला है, और ये सिर्फ दो पेपरों में डाला जाता है। तो ये जो पूरा Concept है वो B.Sc. में भी अप्लाई होता है, B.Com में भी अप्लाई होता है, B.A में भी अप्लाई होता है, B H, B.Sc. Home Science, B.Ed, BPed और LLB, सारे जो कोर्सेज हैं उसमें सेम Concept अप्लाई होता है। Durg University में ये जो मैंने आपको pass, fail, supply, super supply बताया है, उम्मीद करता हूं आपको ये पूरा Concept समझ में आया हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।